हेलो फ्रेंज, आठ ऐसी टिक्नीक बताने वाली हूं जिसको यूज करके आपके बच्चे टॉप करेंगे हर एक्जाम में हेलो बच्चों, कॉंसेंट्रेशन को हाई लेवल का करने के लिए कुछ टिक्नीक लाई हूं, ध्यान से सुनो, कुछ और काम मत करो, फोकस करके सुनो मेरी बात को, उसके बाद अपलाई करना, फिर बताना कि कॉंसेंट्रेशन कितना हाई हुआ है नमबर वान, आप पढ़ाई जब भी शुरू करने के लिए बैठ होगे, पढ़ाई के लिए बैठ अपने जगह पे, वो जगह बिल्कुल क्लीन होने चाहिए, बिल्कुल क्लीन, कोशिश करो कि लाइट किल्दी की पेशिच यूज करो, या लाइट कलर का टेबल कवर पूरे सब्चेक का टाइम टेबल बनाओ, आज जो चीज करनी है, उसका टाइम टेबल बनाओ, बकाईदा बिल्कुल टाइम लिक लिक करके बनाना, हर चीज रुटेन होना चाहिए, ताक कि आपका माइन मेक अप रहे, और आपको उबन ना हो, अगर आप बच्चे हो, तो पेरेंस करें ऐसा, टाइम टेबल बहुत अच्छे से बनाएं, एक एक चीज को ब्रेक करके बनाएं, और हर एक टॉपिक के बाद, पांच मिनट, दस मिनट का ब्रेक जरूर है, तो इस तरह से आपका ब्रेन सेट अप रहेगा, कि हाँ, अभी मुझे इतना फोकस करना है, इ कुसी तरह, शांत मन में आप बहुत अच्छा पढ़ाई कर सकते हो, बहुत जादा ग्रैस्प कर सकते हो, तो उसके लिए आप वन से टू मिनट का मेड़ेशन जरूर करो, आप पिक्चर यूज कर सकते हो, कोई भी कैंडल को देख करके, आईस क्लोज करके, मेड़ेशन की प ब्रेन को, जब भी आपको उबन होने लग जाए, बढ़ाई करते-करते, तो उसमें से आप उठो, थोड़ा बाहर जाओ, थोड़ा फ्रेश अवा खाओ, और फिर वाक करके आके फिर से बैठो, पानी ज्यादा पीना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जब जब आपको वाटर आपकी पास ऐसी एक वाल होनी चाहिए, जिसमें आप इतना बड़ा कार्टबोट एक कलरफुल एक चाट में पर से करके पेस्ट करके, एक तयार करके रखो स्टरी टेबल के सामने, आप जब भी पढ़ोगे, आप बहुत सारी चीजों का यूज़ करो, कलरफुल पेंसिल, स मार्कर, हाइलाइटर, इस तरह की चीज़े यूज़ करने से, आपको कुछ भी अगर याद नहीं हो रहा है, तो आप स्टिकी नोट में लिख लो, पेस्ट कर दो, फिर आप जब आप उसको बार-बार देखोगे, आपको आराम सी याद होगा, तो आपको इंट्रेस्ट पढ़ने का पढ़ने में और आपका पांसेंट्रेशन बना रहेगा, कच्छा इंवार्मेंट बहुत ज़रूरी होता है, कांसेंट्रेशन को हाई करने के लिए, तो जहां भी बच्चे पढ़ते हैं, या जो भी लोग पढ़ते हैं, जसी कि लाइप्रेरी में आपने देखा होगा, कि एक महाल बन जाता है, वहाँ पर जाते हैं, या पढ़ने लग जाते हो, तो ठीक उसी तरह आप अपने घर में भी एक इनवार्मेंट तयार करो, पैरेंस भी अगर बच्चों के साथ साथ सपोर्ट करें, और ग्रूप स्टेडी करें, तो बहुत ही अच्छा आज का मंत्र है, म्यूजिक बहुत ही अच्छा सोर्स होता है, मैंड को कॉंसंट्रेट करने का, और कॉंसंट्रेशन हाई करने का, तो आप मूजिक जरूर अपलाई करें, इसको एक स्लो मेलोडियस म्यूजिक आप पढ़ाई किसे में जरूर चलाएं, तैंक यू